और Donald Trump को मारने की साजिश में एक महिला गिरफ्तार। अमेरिका ने क्यों यूरोप से अपने परमाणु हथियार हटाने से किया इनकार? बहरीन में आतंकी हमला कैसे हुआ नाकाम? वैश्विक स्तर पर युद्ध की आशंकाओं से जुड़ी बड़ी खबरें आप देख लेते हैं top nine world war three में।
अमेरिका के राष्ट्रपति Donald Trump को जहरीले रसिन वाला लिफाफा भेजने के संदेह में एक महिला को गिरफ्तार किया गया है। महिला को न्यूयॉर्क कनाडा सीमा पर गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी की पुष्टि तीन कानून प्रवर्तन अधिकारियों ने की है। Taiwan की सीमा में लगातार दो दिन से चीनी फाइटर प्लेन की घुसपैठ का वीडियो सामने आया है। जिस वक्त अमेरिकी विदेश मंत्री कीथ क्रॉच Taiwan के पूर्व राष्ट्रपति ली तेंग हुई को श्रद्धांजलि दे रहे थे, उसी वक्त चीन ने ये फाइटर जेट उड़ाया। बहरीन में बड़े आतंकी हमले को नाकाम किया गया। ईरान समर्थक आतंकियों ने बहरीन में राजनयिकों और विदेशियों को निशाना बनाने की ये साजिश रची थी। मामले में नौ आतंकियों को गिरफ्तार किया गया है। US नेवी को निशाना बनाने का प्लान था। अमेरिका यूरोप से अपने परमाणु हथियार नहीं हटाएगा। अमेरिका ने यूरोप में अहम ठिकानों पर एक सौ पचास से ज्यादा परमाणु बम तैनात कर रखा है। रूस से खतरे को देखते हुए अमेरिका यूरोप में अपनी मौजूदगी को साबित करना चाहता है। एक अमेरिकी शीर्ष अधिकारी ने दावा किया है कि ईरान इस साल के आखिर तक परमाणु हथियार बना सकता है, जिसके बाद अमेरिका ईरान के परमाणु हथियार कार्यक्रम से जुड़े दो दर्जन से ज्यादा संस्थानों पर प्रतिबंध लगाने जा रहा है।
ईरान ने दो टूक कहा है कि उसे यूरोपीय हथियारों की कोई जरूरत नहीं है। वो रूस और चीन से हथियारों की खरीद कर अपनी जरूरतों को पूरा करेगा। रूस के कवाकाज दो हज़ार बीस सैन्य अभ्यास में पाकिस्तान के साथ ईरान भी शामिल होगा।
पाकिस्तान के पूर्व पी एम नवाज शरीफ ने पाकिस्तानी आर्मी को निशाना बनाया है। नवाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तानी सेना देश में एक समानांतर सरकार चला रही है। सेना की वजह से पूरी दुनिया में पाकिस्तान की साख को दाग लगा है। चीन से बढ़ती तल्खी के बीच अमेरिका के राष्ट्रपति Donald Trump ने जापान के प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा से बात की। इस दौरान दोनों देशों के बीच रिश्ते मजबूत करने के साथ ही एशिया पैसिफिक रीजन के ताजा हालात पर भी चर्चा हुई। चीन के दो सबसे धुर विरोधी अब एकजुट हो रहे हैं। तिब्बतियों के सर्वोच्च धर्मगुरु Dalai Lama ने Taiwan के पूर्व राष्ट्रपति ली तेंग को अपना करीबी दोस्त बताते हुए उनके निधन पर शोक जताया है।
News Top nine रोज सुबह सात बजे और शाम सात बजे सिर्फ tv nine Bharatvarsh पर।